Hello friends, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह का टाइम हो चुका है, करीब नौ बज के पैंतालीस मिनट का टाइम हो गया है। और जैसे कि पिछला ब्लॉग मैंने ख़त्म किया था, बस उसी के आगे से वाला ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ। पिछले ब्लॉग में ही आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने थोड़ा बहुत बच्चों का रूम हॉल क्लीन कर लिया था। और चलती हूँ फटाफट से बेडरूम को साफ़ सफाई करनी है। बेडरूम में भी कपड़े वपड़े फैले हुए हैं। और उससे पहले मैं चलो अपना ब्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ कि सुबह एक ख़त्म कर दिया था। और सुबह सुबह एक पूरा जो क्लीनिंग का है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलती हूँ, बेडरूम पहले क्लीन करना है, फिर झाड़ू हो गया, पोछा हो गया, डस्टिंग हो गई। बर्तन मैंने ना ब्रेकफास्ट के सारे धुल लिए हैं, बर्तन वर्तन कुछ नहीं है, थोड़े से एक, एक पैन और एक और थोड़ा सा बर्तन रखा हुआ, बाकी हमने साफ़ कर लिया है। तो चलिए आज का स्टार्ट करते हैं ब्लॉग। आज है दिन मंगलवार, सुबह के जैसे कि बताया कि नौ बज के पैंतालीस मिनट का टाइम हो चुका है। तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा और साथ ही साथ ना चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। और बस ब्लॉग में बने रहिए।
और इसके बाद मैंने फटाफट से ना शुरू कर दी है क्लीन। और जैसे कि कल की वीडियो में मैंने बच्चों का रूम हो गया, हॉल हो गया, ये सारी क्लीनिंग कर दी थी, रह गया था लास्ट में बेडरूम, तो इसको भी फटाफट से बेडशीट को मैंने सही किया, पिलो विलो कवर सही करके और पिलो ढंग से रखा। बस इस रूम की क्लीनिंग हो गई है, बस झाड़ू पोछा डस्टिंग ये धीरे धीरे ना होता रहेगा। इसके बाद ये टोकरी में जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कितने सारे कपड़े पड़े हुए हैं। तो डेली सोचती हूँ कि ना कपड़े मतलब क्योंकि इसमें ना अच्छे मतलब धुले कपड़े रखे हुए हैं, कुछ कुछ हैं गंदे, तो कुछ गंदे वाला भी फ़िलहाल रखे रहेंगे। तो जो कपड़े धुले हुए हैं ना उनको फटाफट से मैं अलमारी में लगा देती हूँ, क्योंकि जितना कपड़ा बाहर फैले रहेंगे उतने ही ज़्यादा गंदे होंगे। तो यहाँ पास ना ये साड़ी मेरी थी जो मैं गाँव में पूजा में पहनी थी, रेड कलर की, अच्छी तो नहीं लग रही थी पर थी न्यू, क्योंकि पूजा पाठ में नई नई और ख़ासकर कलर उसका रेड था, इसीलिए उसको मैंने मतलब इसको ब्लाउज स्टिच करवा ली थी, पर वो देखने में ना इतनी ज़्यादा जच नहीं रही थी पहनने के बाद। तो चलिए वो साड़ी रख दिया, बाकी के इनके बहुत सारे कपड़े हैं तो मतलब प्रेस करने के लिए हैं, बाकी तो मैं ऐसे ही रख देती हूँ, जब आप आवश्यकता होगी तब प्रेस होते रहेंगे। और ये स्वेटर हो गई, एक दो कपड़े इसमें ऐसे हैं कि जो मतलब धुलने वाले हैं, तो फ़िलहाल अभी वो रखे रहेंगे, जिस दिन मशीन लगाऊँगी उस दिन मैं डाल दूँगी। इसके बाद कपड़े वपड़े रखे, झाड़ू लगाना मैंने शुरू कर दिया है। तो बेडरूम से ही मैंने झाड़ू लगाना उधर से ही शुरुआत कर दी है, बाकी का बिस्तर उस्तर ठीक ठाक ही है सारे, जैसे कि देख सकते हैं। तो फटाफट से झाड़ू लगाती हूँ बेडरूम से, हम बच्चों के रूम से, और साथ में हो जाएगा kitchen से। इसके बाद बस बच्चों के रूम में आ गई। बच्चों के रूम में तो खास करना बहुत ज़्यादा गंदा नहीं रहता, बस पेपर वेपर हो गए, थोड़ा बहुत ही गंदा होता है, क्योंकि डेली उतना ज़्यादा अंदर बच्चों के रूम में गंदा नहीं हो पाता। किसी किसी दिन बहुत ज़्यादा गंदा करते हैं, किसी के दिन इतना ज़्यादा नहीं रहता। तो चलिए यहाँ से झाड़ू लगाते हुए सीधे बाहर की तरफ लेके चलती हूँ। और बस जैसे कि।
और इसके बाद जैसे कि बताया कि बाहर की तरफ़ लेके चलते हैं तो पूरे घर का कचरा इकट्ठे बाहर लेके आके और यहीं पास ना कचरा भर लूँगी। फिर बाहर का भी होता है एरिया साफ़ करने का, पूरा गेट के अपने सामने का। तो जैसे कि पता ही है कि मैं कितनी बार बता चुकी हूँ ना कि बाहर के लिए अलग झाड़ू यूज़ करती हूँ कि वाला झाड़ू जल्दी ख़राब हो जाता है। तो चलिए उधर से एक साइड मैंने साफ़ किया है, इसके बाद साइकिल वाइकिल है ना, इनके आगे पीछे भी धूल बहुत ज़्यादा जम जाती है, क्योंकि साइकिल हटा के ना डेली नहीं साफ़ कर पाते हैं। यहाँ पास बाइक भी खड़ी रहती है तो बाइक भी हटा के डेली नहीं साफ़ कर पाते हैं। तो जिस दिन धुलाई हो जाती है बाहर के एरिया की तो ठीक है, नहीं तो फिर झाड़ू पोछा इतना ज़्यादा मतलब साइकिल के आसपास नहीं हो पाता है। तो आज बाइक नहीं थी, इसलिए मैं साइकिल हटा हटा के और मतलब झाड़ू लगा दूँगी, फिर पोछा भी लगा दूँगी गमलों के, जैसे कि पानी वानी डालते हैं, थोड़ा बहुत मिट्टी गिर जाती है, पर झाड़ू पोछा कर दो ना तो अच्छे से साफ़ रहते हैं। तो इसके बाद ना गमले वमले के अच्छे से आगे पीछे साफ़, पूरा ना साफ़ कर ली हूँ, क्योंकि धूल काफ़ी जम जाती है, मिट्टी खासकर गमलों में कुछ ना कुछ मिट्टी तो गिरती ही रहती है। तो चलिए यहाँ पास हमने कचरा भर लिया है पूरा फटाक से और चलते हैं पूरा थोड़ा सा ना सामने झाड़ू लगा देते हैं। इतना ज़्यादा गंदा नहीं रहता है, पर पेपर वेपर उड़ के ना, और ख़ासकर कि अभी हमारे इधर जैसे कि आप लोगों ने ब्लॉग में देखा होगा कि रोड नहीं बनी है, जिसकी वजह से ना धूल बहुत ज़्यादा आती है। तो चलिए इसके बाद झाड़ू लगाने के बाद मैं फटाक से ना kitchen में आ गई हूँ। कुछ टाइल्स वाइल्स थोड़ा सा ना चिप चिप कर रही थी, तो वही विम विम लिक्विड है जिससे बर्तन साफ़ करती हूँ, उसी से मैंने ना पूरा दीवार में हल्का सा पहले एक कपड़ा से मार दिया, गैस पे स्टोव भी मार दिया पूरा प्लेटफार्म में, और अच्छे से पानी एक कपड़ा लेके निचोड़ निचोड़ के पूरा अच्छे से क्लीन कर दूँगी। मतलब दो चार दिन के लिए। वैसे तो क्लीन तो डेली काम होता है, मगर दो चार दिन के लिए टाइल्स वाला काम है ना, ये ख़त्म मतलब इतना मतलब साफ़ नहीं करना पड़ेगा, आप नॉर्मली हाथ भी मारोगे तो चल जाएगा। इसके बाद मैं बैठ गई हूँ पूरे घर की डस्टिंग के लिए, खासकर ये टीवी यूनिट में इतना ज़्यादा धूल जमती है और समझ में भी नहीं आता है। और आज आप लोगों को ना बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही होगी जैसे मैं वॉइसिंग करती हूँ तो आ, क्या है कि बाहर साइड में आई हुई थी तो यहाँ पास मैं कर रही थी वॉइसिंग रोड के साइड बच्चों को छोड़ने के लिए सुबह सुबह स्कूल। तो क्योंकि कभी कभी टाइम नहीं लगता ना, तो यहीं पास मेरे पास टाइम था तो मैंने सोचा चलो यहीं पास कर लेती हूँ, अगर बाइक इतनी ज़्यादा निकलती है। आ, तो सुबह सुबह का वक्त है, तब को रोड में बाइक तो चलेंगी ही, पर आवाज़ उसी की आ रही है। तो चलिए, क्योंकि फिर ना अगर अभी मैं वॉइसिंग नहीं करूँगी सुबह सुबह तो फिर जैसे नौ दस बज जाते हैं ना, तो फिर हमारे घर के अगल बगल काम चलता है तो वहाँ बहुत ज़्यादा शोर होता है, जिसकी वजह से ना मुझे सुबह सुबह ही वॉइसिंग करनी पड़ती है, नहीं तो फिर दिन में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता, क्योंकि खटपिट की इतनी ज़्यादा आवाज़ आती है कि मतलब एकदम जस्ट बगल में ही घर में काम चल रहा है, तो जिसकी वजह से ना बहुत ज़्यादा शोर होता है फिर। इसलिए सुबह आप नौ बजे तक के पहले पहले कर लो तो ठीक है, नहीं तो फिर शाम तक के पाँच बजे तक नहीं कर पाती हूँ। तो चलिए इसके बाद <laughs> बात करते करते पूरे घर की डस्टिंग भी हो गई, बस रह गई दरवाज़े दरवाज़े भी बीच बीच में ना मारती रहती हूँ कि साफ़ हो जाए।
और बस अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया। जो कपड़ा मैं लेके रखी हूँ डस्टिंग का ना, दो तीन बार मैंने इसको साफ़ कर लिया अच्छे से, क्योंकि धूल काफ़ी जम जाती है उसमें। और इसके बाद ये मेन डोर है तो मेन डोर में भी जैसे कि जो अभी मैं गेट साफ़ कर रही हूँ, ये अधिकांश टाइम बंद ही रहता है। तो इसमें भी काफ़ी धूल जम गई थी और इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते जब बहुत दिखने लगती है तभी हम साफ़ करते हैं। तो चलिए हल्का हल्का सा हाथ इसमें भी मार देती हूँ दूसरे वाले डोर में भी। और बस इसके बाद फिर लगाते हैं फटाफट से पोंछा। और टाइम बताएँ तो साढ़े दस बजे के आसपास का टाइम हो गया होगा। आजकल ना जैसे बच्चों की स्कूल जल्दी हो गई है तो घर के काम भी जल्दी निपट जाते हैं और जल्दी से फुर्सत हो जाते हैं। तो चलिए डस्टिंग वाला काम शुरू है। इसके बाद ना साफ़ करना है मुझे kitchen का डोर। kitchen का डोर ना बहुत ज़्यादा गंदा है। काफ़ी टाइम से मुझे लगता है, मुझे याद भी नहीं मैंने kitchen का डोर कब साफ़ किया था। यहाँ तो बीच बीच में मैं साफ़ सुथरा करती भी रहती हूँ हूँ और kitchen का डोर ना बहुत ज़्यादा मुझे इस गंदा समझ में, अभी कैमरे में इतनी ज़्यादा गंदगी नहीं समझ में आती है। आप जैसे कुछ भी काम करते हैं, कुछ भी तो उतना ज़्यादा कैमरे में ना साफ़ सुथरा ही समझ में आता है, मगर रियलिटी में जो होता है वो हम जानते हैं। तो चलिए इसको भी फटाक से साफ़ कर देती हूँ। थोड़ा सा इसका हैंडल्स में पता नहीं क्या है कि अजीब सा हो गया था, साफ़ ही नहीं हो रहा था और ख़ासकर दरवाजे के पीछे बहुत ज़्यादा ना धूल जैसे जम जाती है ना, वैसे हो गया था। तो चलिए आज मैं फ़िलहाल उनको अच्छे से ही साफ़ करती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह आज मैंने पूरा क्लीनिंग का ही काम सॉरी मतलब सूट किया है। इसके बाद एक कवर्ड है तो कवर्ड भी जैसे कि आटा निकालते हैं, आटा लगाते हैं, हाथ धुलाई किया, बर्तन धुलाई किया तो कुछ ना कुछ पानी का छिट्टा पड़ जाते हैं और पानी का छिट्टा जहाँ पड़ता है वहाँ दाग ऑफकोर्स बन ही जाती है। तो लगे हाथ ना इसको भी साफ़ कर देती हूँ। तो एक हफ़्ते के लिए ना क्लीनिंग हो जाती है। अगर आप हफ़्ते में एक दिन भी कर देते हो, दरवाजे हो गए कवर्ड हो गए, सारी चीज़ें ना तो एक हफ़्ते के लिए मोस्टली आराम से क्लीनिंग हो जाती है।
HELLO FRIENDS, गुड morning. तो सुबह का काम होता है ख़त्म और वक्त हो चुका है ग्यारह बज गए हैं और morning routine ख़त्म, बस रह गया तो बहुत दोपहर का लंच बनाने के लिए। तो बस चलते हैं नहाने के लिए। छोटे मोटे जो कपड़े हैं उनको हाथ से ही आज साफ़ कर लूँगी, मशीन लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतने ज़्यादा कपड़े नहीं हैं। और तो थोड़ा सा ना आज काम थोड़ा सा ज़्यादा था, जो दरवाजे वरवाजे हो गए, अलमारी अलमारी, इनको हमने नहीं क्लीन किया था। जैसे गाँव से आने से पहले kitchen का जो कवर्ड है ना, बहुत दिनों से मुझे लगता है कि मैंने साफ़ नहीं किया था। तो जैसे आटा आटा लगाते हैं, आटा निकालते हैं ना, तो बस छिट्टे जैसे पड़ गए थे फ्रिज में। और बाकी के जो डोर है, kitchen का डोर है, ये मेन डोर है, तो इनमें ना धूल जम गई थी काफ़ी। तो क्योंकि सामने दिख गया, बीच बीच में उसे करती रहती हूँ, जब बीच में भूल जाता था काफ़ी दिन हो जाते हैं। तो चलिए वो हो गई है सफाई, बस कपड़े निकालते हैं और चलते हैं नहाने के लिए। इसी के साथ फिर लंच भी बनाने के लिए रखना पड़ेगा। तो देखते हैं लंच में क्या बनाने वाली हूँ। अभी फ़िलहाल उसके लिए टाइम है और बस मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर के बाद। वीडियो में आप लोग बने रहिएगा।
और इसके बाद एक करीब ना चार बजे, चार बज के तीस मिनट के आसपास का टाइम होगा। तो यहाँ पास मैं लगाने लगी हूँ बर्तन, लंच के बर्तन और ब्रेकफास्ट के ना बर्तन दोनों रखे हुए हैं। तो लंच के बर्तन मैंने इसे धुलाई करके ना रख दिया था, कपड़े मतलब बिछा के। टोकरी क्योंकि ऑलरेडी मेरी भरी हुई थी सुबह के बर्तनों से ब्रेकफास्ट के तो मैंने खाली आज नहीं किया। तो फ़िलहाल आप फटाफट ना सारे बर्तन जो भी फैले हुए हैं ना पूरे घर में तो उनको मैं सेट कर देती हूँ। तो पहले लंच के बर्तन हो गए, बच्चों के जो लंच बॉक्स है ना थोड़ा टाइम के लिए ऐसे रखे रहेंगे, क्योंकि वो सूखते नहीं ना, फिर उनको बंद कर दो और फिर अजीब सी महक आने लगती है। तो उनको ना सूखने के लिए अच्छा सा टाइम चाहिए तो उनको मैं फ़िलहाल अभी ऐसे छोड़ देने वाली हूँ। और ये हो गए ब्रेकफास्ट के बर्तन तो इनको भी फटाक से ना जमा देती हूँ। और यही सब करते करते टाइम हो जाएगा चाय का, क्योंकि सबको ना पाँच बजे आपको चाय चाहिए ही चाहिए, खासकर मेरी आदत लगी हुई है चाय की। तो चलिए बर्तन वाला काम तो होता है ख़त्म ख़त्म, सॉरी, पूरा प्लेटफॉर्म साफ़ सुथरा हो गया है। और नहीं तो बर्तन फैले फैले रहते हैं ना तो kitchen पूरा मिसी मिसी गंदा गंदा दिखता है और सेट कर दो तो वही kitchen अच्छा दिखने लगता है। तो चलिए फटाक से मैं यहाँ पास रखूँगी, जैसे कि बताया चाय बनने के लिए तो थोड़ा सा ही मैं बनाऊँगी चाय, मैं अपने लिए भर, इन्होंने मना कर दिया है पीने से कि मुझे मतलब ना चाय नहीं चाहिए तो मैं अपने लिए चाय बनाई, चाय पी। इसके बाद यहाँ पास बच्चों को कुछ शाम का चाहिए था खाना तो यहाँ पर मेरे पास ब्रेड रखी हुई थी। सुबह तो मैंने बच्चों के लंच के लिए सैंडविच बना दिया था, मगर कुछ ब्रेड उसमें से बच गई थी। तो यहाँ पास ब्रेड और आमलेट मैं बनाकर बच्चों को शाम का जो नाश्ता है वो देने वाली हूँ। चाय सा जैसे बताया कि मेरी हो चुकी है।
HELLO FRIENDS, गुड इवनिंग। तो अभी शाम का वक्त हो चुका है, करीब छः बज गए हैं और जैसे कि आज सुबह से ही मौसम ऐसे ही करके रखा है, तो बस ठंडी ठंडी एकदम हवा चल रही है और ठंडी ज़्यादा तो नहीं बोलेंगे पर हाँ, क्योंकि हवा के वजह से गलन है और बहुत अच्छा भी मौसम है। गर्मियों के टाइम में अगर ऐसा मौसम होता है तो अच्छा लगता है। फ़िलहाल अभी तो अंदर भी ठीक ठाक ही है, ज़्यादा तो गर्मी अभी नहीं शुरू हुई है। और तो बस थोड़ा सा ऐसे ही घूम रही थी, बच्चे खेल रहे थे तो मैं थोड़ा सा ना बच्चों के साथ ही वॉकिंग कर रही थी और बच्चे अपने लगे हुए हैं खेलने कूदने में। और बस चाय साय काम हो गया बच्चों का, थोड़ा सा ब्रेड आमलेट बना के देना था वो मैंने दे दिया है। और अभी खाने के लिए टाइम है और वैसे भी आजकल थोड़ा सा अंधेरा लेट होता है, तो अभी फ़िलहाल टाइम है, बच्चे जब तक खेलेंगे दस पाँच मिनट तब तक मैं भी यहीं घूमूंगी और इसके बाद फिर चलते हैं नीचे। और इसी के साथ ना इस ब्लॉग को मैं ख़त्म भी कर दूँगी। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा, साथ ही मेरे चैनल को ना सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में।